नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है 25 मई बुधवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने नवसृजित व क्रमोन्नत तहसीलों व उप तहसीलों को उप जिला घोषित करने तथा इनमें पद स्थापित तहसीलदारों व नायब तहसीलदारों को पंजीयन के अधिकार देने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इस प्रस्ताव से स्थानीय स्तर पर प्रशासनिक कार्यों को पूरा किया जा सकेगा तथा आमजन को पंजीकरण से संबंधित काम के लिए दूरस्थ स्थानों पर नहीं जाना पड़ेगा। इससे पहले हाल ही में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किसानों को poly house, shade net house, low tunnel की स्थापना व प्लास्टिक मल्चिंग के लिए एक सौ अट्ठावन करोड़ छियानवे लाख रुपए के वित्तीय प्रस्ताव को मंजूरी दी थी। एयरलाइन कंपनी स्पाइस जेट के सर्वर में आई तकनीकी खराबी के कारण आज जयपुर से तीन शहरों के लिए जाने वाली फ्लाइट्स को कंपनी ने अचानक रोक दिया। फ्लाइट्स रुकने के बाद एयरपोर्ट पहुंचे यात्रियों ने हंगामा कर दिया। बताया जा रहा है कि मंगलवार देर रात कंपनी के सर्वर में परेशानी आनी शुरू हो गई। इस कारण विमानों के अंदर लगे सिस्टम ने काम करना बंद कर दिया, जिसके चलते उनका संचालन रोकना पड़ा। राजस्थान में सभी तरह की इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीद पर सब्सिडी मिलेगी। इन पर मोटर वाहन टैक्स भी नहीं देना होगा। गहलोत सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद को बढ़ावा देने के लिए प्रपोज्ड वन टाइम कंट्रीब्यूशन और रिफिलिंग के लिए 40 करोड़ रुपए के एडिशनल बजट प्रोविजन मंजूर किया है। परिवहन विभाग और राज्य सरकार के मुताबिक इस पॉलिसी के लागू होने से प्रदेश में डीजल पेट्रोल के वाहनों से होने वाले प्रदूषण में कमी आएगी। राजस्थान में एक नया पश्चिमी विक्षोभ इसी सप्ताह असर दिखाएगा, जिसके चलते नौतपा में भी प्रदेशवासियों को लू से राहत मिलने की उम्मीद है। उधर ज्योतिषियों का कहना है कि जब भी नौतपा में तेज गर्मी पड़ती है तो मानसून के दौरान भी जमकर बारिश होती है। यदि नौतपा नहीं तपा तो मानसून में भी सामान्य बारिश ही हो सकेगी। जयपुर मौसम केंद्र के निदेशक आर एस शर्मा की माने तो राज्य में शीघ्र ही एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो जाएगा, जिसके चलते प्रदेश के कुछ इलाकों में हल्की बारिश और बूंदाबांदी हो सकती है। केंद्र सरकार ने सोने के गहनों पर हॉलमार्क अनिवार्य कर दिया है। जहां सोने के गहनों की बिक्री होती है उसके आसपास ही हॉलमार्क सेंटर होने चाहिए, लेकिन बीआईएस ने आदेश जारी कर दिया है कि प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की एनओसी के बिना शहर में हॉलमार्क सेंटर्स का संचालन नहीं किया जा सकता। राजस्थान में प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड हॉलमार्क सेंटर्स को औद्योगिक क्षेत्रों में ले जाने के लिए दबाव बना रहा है। इसके विरोध में हॉलमार्क सेंटर संचालकों ने 1 जून को सांकेतिक हड़ताल का निर्णय किया है। सामान उपलब्ध होने के बावजूद अभियंता कमी बताकर आमजन के विद्युत संबंधी काम अटका रहे हैं। डिस्कॉम के विभिन्न उपखंड के निरीक्षण में पाया गया है कि उपखंडों वृत्त भंडार में सामग्री जिनमें पोल, कंडक्टर, ट्रांसफार्मर, मीटर आदि उपलब्ध होने पर भी उपखंड अधिकारियों ने सामान जारी नहीं किया। अजमेर डिस्कॉम के प्रबंध निदेशक एन एस निर्वाण ने सहायक भंडार नियंत्रक, अधिशासी अभियंता एवं संभागीय मुख्य अभियंता को जिम्मेदारियां देते हुए पाबंद किया है।
उत्तराखंड स्थित श्री गंगोत्री, श्री यमुनोत्री, श्री बद्रीनाथ, श्री केदारनाथ और श्री हेमकुंड साहिब सहित सभी पांच धामों के लिए बुधवार सुबह मौसम साफ होने पर यात्रा निर्विघ्न शुरू हो गई। इन सभी धामों पर मंगलवार देर शाम तक कुल नौ लाख सतहत्तर हजार नौ सौ साठ भक्तों ने दर्शन किए। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि 24 मई को मौसम खराब होने से केदारनाथ में अस्थायी तौर पर हेलीकॉप्टर सेवा रोकी गई एवं कुछ पड़ावों पर तीर्थयात्रियों को भी रुकने को कहा गया था। कोयला संकट के दौर में केंद्र सरकार ने सभी राज्यों के लिए 10 फीसदी विदेशी कोयला खरीदना अनिवार्य किया है। पहले 4 फीसदी ही विदेशों से कोयला खरीदना जरूरी था। नए बदलाव से राजस्थान समेत अलग अलग राज्यों पर बड़ा वित्तीय भार आने वाला है। इसका भार बिजली उपभोक्ताओं पर ही पड़ेगा। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी केंद्र सरकार से कहा कि आम उपभोक्ताओं पर पड़ने वाले अतिरिक्त भार को देखते हुए केंद्र सरकार विदेशी कोयले की अनिवार्यता हटाने की मांग की है। अगर राज्य सरकार महंगा विदेशी कोयला आयात करेगी तो एक रुपया यूनिट तक बिजली महंगी हो सकती है। जयपुर की हिंगोनिया गौशाला में इंडियन ऑयल ने कंप्रेस नेचुरल गैस प्लांट लगाया है। दावा किया जा रहा है कि ये राजस्थान का सबसे बड़ा प्लांट होगा। इसमें रोजाना गाय के गोबर से 6000 किलोग्राम सीएनजी का उत्पादन किया जाएगा। प्लांट जयपुर के हिंगोनिया गौ पुनर्वास केंद्र की जमीन पर बना है। इस पर करीब 31 करोड़ 78 लाख रुपए खर्च होंगे। ये प्लांट पूरी तरह से ऑटोमेटिक होगा। इसमें एक बार गोबर को अनलोड करने के बाद आगे की सारी प्रोसेस ऑटोमेटिक होगी, जिसके चलते मैन पावर की जरूरत नहीं पड़ेगी। हवाई यात्रा करने वाले लोगों की अक्सर ये शिकायत रहती है कि एयरलाइंस कंपनी ने उन्हें फ्लाइट में जो सीट उपलब्ध कराई थी वो अच्छी स्थिति में नहीं थी। इस तरह की शिकायतों पर संज्ञान लेते हुए अब नागर विमानन महानिदेशालय ने सभी एयरलाइंस को चेतावनी दी है कि इस संबंध में दिशा निर्देशों का पालन नहीं करने को गंभीरता से लिया जाएगा। मनी कंट्रोल डॉट कॉम की एक रिपोर्ट के अनुसार डीजीसीए ने कहा है कि विमान में कोई भी ऐसा उपकरण या पार्ट नहीं लगाया जा सकता जो निर्धारित डिजाइन और मानकों के अनुसार न हो। उदयपुर में 13 से 15 मई तक हुए कांग्रेस चिंतन शिविर में लिए गए फैसलों और सरकार की फ्लैगशिप योजनाओं पर चर्चा के लिए एआईसीसी के निर्देश पर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने 1 और 2 जून को दो दिवसीय कार्यशाला बुलाई है। दो दिवसीय इस कार्यशाला में प्रदेश के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, प्रभारी अजय माकन, पार्टी के सांसद, पूर्व सांसद, विधायक, मंत्री, पूर्व मंत्री, बोर्ड निगमों के चेयरमैन, स्थानीय निकायों के प्रमुख, अग्रिम संगठनों के अध्यक्षों को भी कार्यशाला में बुलाया गया है। घरेलू बाजार में मांग बढ़ने के साथ ही सोने चांदी की कीमत में भी बढ़ोतरी होने लगी है। बुधवार को चांदी छह सौ रुपये बढ़कर तिरसठ हजार छह सौ रुपये पर पहुंच गई। वहीं स्टैंडर्ड सोने की कीमत बावन हजार छह सौ रुपये पर बरकरार रही। जयपुर सराफा कमेटी की ओर से जारी भाव के अनुसार जयपुर में 24 कैरेट सोना बावन हजार छह सौ रुपये और 22 कैरेट पचास हजार पाँच सौ रुपये प्रति 10 ग्राम बिका। वहीं चांदी रिफाइंड की कीमत बढ़कर तिरसठ हजार छह सौ रुपये प्रति किलो पर पहुंच गई है। सराफा व्यापारी रवि मल्होत्रा के अनुसार वेडिंग सीजन के चलते सोना चांदी की मांग बनी हुई है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।